नमस्ते विद्यार्थियों, नाइन्थ क्लास से टेंथ क्लास में प्रमोट होने पर मैं आपकी हिंदी अध्यापिका उमा चारण आपको हार्दिक शुभकामनाएँ देती हूँ। ऑस्टिन परिवार आपके स्वास्थ्य की मंगल कामना करता है। हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी अपने घरों में स्वस्थ व सुरक्षित होंगे। आज हम हिंदी विषय की ऑनलाइन क्लास की शुरुआत उसके पाठ्यक्रम विवरण से करेंगे, जो इस प्रकार है। टेंथ क्लास में हिंदी के पाठ्यक्रम के अंतर्गत दो पुस्तकें हैं, जिसमें प्रथम पुस्तक का नाम क्षितिज है तथा दूसरी पुस्तक का नाम कृतिका है। तो सबसे पहले हम प्रथम पुस्तक क्षितिज के बारे में बात करेंगे, जो इस प्रकार है। क्षितिज पाठ्य पुस्तक को दो भागों में विभाजित किया गया है, जिसमें पहला भाग काव्यखंड है तथा दूसरा भाग गद्यखंड है। काव्यखंड में हम प्रमुख कवियों की रचनाएँ पढ़ेंगे तथा गद्य खंड में गद्य पाठों का अध्ययन करेंगे। क्षितिज पाठ्य पुस्तक में कुल सत्रह पाठ है, जिसमें नौ पाठ काव्यखंड के हैं तथा शेष आठ पाठ गद्य खंड के हैं। काव्य खंड के अंतर्गत हम जिन प्रमुख कवियों की रचनाएँ पढ़ेंगे, वो प्रमुख कवि इस प्रकार है: सूरदास, तुलसीदास, देव, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, नागार्जुन, गिरिजा कुमार माथुर, ऋतुराज, मंगलेश डबराल। तो इन कवियों की रचनाएँ हम क्षितिज पाठ्य पुस्तक के काव्यखंड के अंतर्गत पढ़ेंगे तथा गद्य खंड के अंतर्गत जो पाठ हम पढ़ेंगे वो पाठ इस प्रकार है: नेताजी का चश्मा, बाल गोविंद भगत, लखनवी अंदाज, मानवीय करुणा की दिव्य चमक, एक कहानी यह भी, स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन, नौबत खाने में इबादत तथा संस्कृति। तो इस प्रकार हम क्षितिज पाठ्य पुस्तक का अध्ययन करेंगे, जिसको दो भागों में बांटा गया है, काव्यखंड तथा गद्यखंड। तो इस प्रकार हम क्षितिज पाठ्य पुस्तक का अध्ययन करेंगे। अब हम पाठ्य पुस्तक कृतिका के बारे में जानेंगे। कृतिका पाठ्य पुस्तक में कुल पाँच पाठ है, जिसका हम टेंथ क्लास में अध्ययन करेंगे, जिसमें प्रथम पाठ जिसका नाम माता का अंचल है, जिसके लेखक शिव पूजन सहाय है। दूसरा पाठ जिसका नाम जॉर्ज पंचम की नाक है, जिसके लेखक कमलेश्वर है। तीसरा पाठ जिसका नाम साना साना हाथ जोड़ी और इस पाठ के लेखक मधु कांकरिया है।
चौथा पाठ एही ठैया झुलनी हैरानी हो रामा, इस पाठ के लेखक शिव प्रसाद मिश्र रुद्र है। और पांचवा और अंतिम पाठ जिसका नाम है मैं क्यों लिखता हूँ, और इस पाठ के लेखक श्री अज्ञेय है। तो इस प्रकार इस कृतिका पाठ्य पुस्तक में पांच पाठ है जिसका हम टेंथ क्लास में अध्ययन करेंगे। अब हम टेंथ क्लास के अध्ययन में शामिल व्याकरण के बारे में जानेंगे। तो व्याकरण में प्रमुख पढ़ाए जाने वाले जो टॉपिक होंगे वो इस प्रकार होंगे। सबसे पहले क्रिया भेद, विशेषण और क्रिया विशेषण, पद परिचय, मुहावरे व लोकोक्तियाँ, वाक्य भेद, वाक्य भेद जो रचना के अनुसार है तथा रचनांतरण, उसके बाद में वाच्य परिवर्तन तथा अलंकार। इन सब विषयों के बारे में हम व्याकरण के अंतर्गत चर्चा करेंगे।